ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। अब वक्त है मूक बधिरों के लिए विशेष समाचार का। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी के प्रतिनिधियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए बात की। प्रधानमंत्री ने लॉकडाउन के दौरान अलग-अलग संस्थाओं के प्रतिनिधि के सामाजिक कार्यों की तारीफ की। सेवा भाव से जुड़े हुए हर व्यक्ति को पीएम मोदी ने प्रणाम करते हुए कहा कि उनसे वो ज्यादा काम की प्रेरणा ले रहे हैं और आशीर्वाद भी। इस दौरान पीएम ने कबीरदास का एक दोहा दोहराते हुए कहा कि कबीरदास जी ने कहा है, सेवक फल मांगे नहीं, सेव करे दिन रात। अर्थात सेवा करने वाला सेवा का फल नहीं माँगता है, दिन रात निस्वार्थ भाव से वो सेवा करता है। दूसरों की निस्वार्थ सेवा के हमारे संस्कार हैं जो इस मुश्किल समय में काम आ रहे हैं। कुंभ को लेकर साधु संतों की सबसे बड़ी संस्था अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद ने बड़ा ऐलान किया है। कहा है कि कोरोना के बावजूद हरिद्वार में कुंभ की तारीखें नहीं बदलेंगी और महाकुंभ 2021 की तैयारियाँ जोरों पर हैं। आपको बता दें कि सरकार इस मेले को विश्व स्तरीय बनाने की तैयारी में लगी है। इस बीच अखाड़ा परिषद की तरफ से कहा गया है कि कुंभ की तारीखों में कोई बदलाव नहीं होगा। दरअसल कोरोना की महामारी के बावजूद हरिद्वार में अगले साल लगने वाले कुंभ मेले के आयोजन की तैयारियों में कोई बदलाव नहीं करने की बात कही गई है। अखाड़ा परिषद के अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी ने कहा कि अगर कोरोना का खतरा उस वक्त भी बना रहता है तो अखाड़ों के संत सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करते हुए बिना किसी जुलूस या भीड़ के प्रतीकात्मक तौर पर स्नान करेंगे। कुंभ की तारीखों में कोई बदलाव नहीं होगा, उसे कतई आगे पीछे नहीं किया जाएगा। भारत में कोरोना वायरस के मरीजों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। आज पहली बार 24 घंटे में 25,000 के करीब कोरोना के नए मामले सामने आए। देश में संक्रमितों की संख्या अब पौने आठ लाख के करीब पहुँच गई है। स्वास्थ्य मंत्रालय के ताजा आंकड़ों के मुताबिक देश में अब तक सात लाख सड़सठ हजार दो सौ सत्तानवे लोग कोरोना से संक्रमित हो चुके हैं।
इनमें से इक्कीस हजार एक सौ उनतीस लोगों की मौत हो गई है, जबकि चार लाख छिहत्तर हजार लोग ठीक हुए हैं। बीते 24 घंटे में कोरोना वायरस के चौबीस हजार आठ सौ उन्यासी नए मामले सामने आए और चार सौ सतासी मौतें हुई हैं। नोएडा अथॉरिटी के पूर्व चीफ इंजीनियर यादव सिंह को इलाहाबाद हाईकोर्ट से बड़ी राहत मिली। इलाहाबाद हाईकोर्ट ने यादव सिंह की जमानत अर्जी पर सुनवाई करते हुए जमानत मंजूर कर ली है। यादव सिंह पर अपने पद का दुरुपयोग कर आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने का आरोप है। इस मामले में साढ़े तीन साल जेल में रहने के बाद फिर से 10 फरवरी को सीबीआई ने जेल भेजा था। मुजफ्फरनगर से हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहां दो महिला दोस्तों ने संदिग्ध परिस्थितियों में जहर खाकर आत्महत्या कर ली। इस घटना के बाद दोनों परिवार में कोहराम मच गया। वहीं मामले की सूचना पर पहुँची पुलिस ने दोनों मृतक महिलाओं के शव को कब्जे में लेकर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। पुलिस ने मामले की जांच शुरू कर दी है। बताया जा रहा है कि दोनों घर में हंसी खुशी से बात कर रही थीं, लेकिन इसी बीच अचानक दोनों की तबीयत बिगड़ गई और उनकी मौत हो गई। और इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही।